अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Blue World City Islamabad. आज के इस वीडियो में Blue World City Islamabad में ओवरऑल जो आपको डेवलपमेंट अपडेट है जनरल के सेक्टर 5 की, उसके हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। उसके साथ साथ School Avenue पे जो डेवलपमेंट हुई है उसके हवाले से अपडेट करूंगा। सेक्टर 5, सेक्टर 6, सेक्टर 6 एक्सटेंशन, उसके साथ साथ जो Waterfront Block है जो उस तरफ रास्ता जाता है, यानी कि general block से जो Waterfront Block का रास्ता कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, उसके हवाले से एक्सप्लेन करूँगा। ओवरऑल इन जनरल जो blue world city general block में अपडेट है डेवलपमेंट की, सेक्टर 1 मुकम्मल तकरीबन डेवलप्ड है, सेक्टर 2 पार्शली डेवलप्ड है, सेक्टर 5 तकरीबन 50 या 60% डेवलप्ड है, बाकी भी डेवलपमेंट काम हो रहा है और बड़ी तेज़ी से हो रहा है। सेक्टर 5 में रिसेंट विजिट में जो साइट में गया था उसमें सेक्टर 5 पे आपको मशीनरी ज़्यादा लगी हुई नज़र आती है एज़ कम्पेयर टू किसी और सेक्टर के। तो जाहिर सी बात है कि सोसाइटी आने वाले दिनों में जो सेक्टर 5 के रिमेनिंग प्लॉट्स हैं जिनका पोजीशन अभी बाकी है उसकी डेवलपमेंट में सोसाइटी काफ़ी तेज़ी दिखाएगी। ये जो लैंड आपको नज़र आ रही है नीचे, ये सारी की सारी लैंड सोसाइटी ने रिसेंटली डेवलप की है, ये पहले एरिया डेवलप नहीं था। उससे आगे जो पार्ट आपको ग्रीन नज़र आ रहा है ये वाला पार्ट भी सोसाइटी, इस पर मशीनरी की मूवमेंट शुरू हो गई है। तो जाहिर सी बात है कि होपफुली अगले महीने डेढ़ दो महीने में ये एरिया भी आपको ब्राउन हुआ नज़र आएगा और स्ट्रीट्स की अलाइनमेंट नज़र आ जाएगी। और ये जो राइट साइड लेफ्ट साइड पर आपको रोड नज़र आ रहा है, ये सीधा जाके जो main entrance gate number 1 है उससे कनेक्ट करता है। जो एंट्रेंस गेट से आगे रास्ता निकलता है जहाँ से दो रास्ते डिवाइड होते हैं, एक Waterfront Block की तरफ जाता है और दूसरा रास्ता general block की तरफ आता है, ये वो वाला रास्ता है। ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है जनरल का सेक्टर 5 के साथ एरिया है। इसमें कोई ऐसा सोसाइटी ने स्पेसिफिकली हाईलाइट नहीं किया कि यहाँ पे कौन सा एरिया बनेगा। सेक्टर 5 का एरिया नहीं है, लेकिन सेक्टर जो ग्रीन एरिया लेफ्ट साइड पे सेक्टर 5 हो सकता है 5 की एक्सटेंशन आ जाए उसका एरिया हो। अब दोबारा वापस चलते हैं, जो मेन सेक्टर 5 है, ये वाटर टैंक आपको नजर आ रहा है, ये मेन सेक्टर 5 का एरिया है। और सामने आपको सेक्टर 5 से बुर्ज अल अरब का जो रेप्लिका बन रहा है उसकी आपको जो डेवलपमेंट अपडेट है वो भी देख सकते हैं कि उसका स्टेटस क्या है। रेप्लिका से आगे आते हैं तो लेफ्ट साइड पर जो रोड है रेप्लिका का, ये वही मेन कनेक्टिविटी रोड है जो मेन हॉर्स मैस्कट से आगे जाके मेन General Sector 5 की तरफ आता है। सेक्टर 5 की अगर प्रोमिनेंट फीचर्स की बात करें तो मेरे ख्याल है सेक्टर 5 एक वाइड ब्लॉक है जहाँ पे सोसाइटी ने जो बड़े प्लॉट की कटिंग्स हैं, यानी कि आप कह लें 1 कनाल, 2 कनाल, और इसके साथ साथ जो यहाँ पे जो मेन सोसाइटी का फ्लैगशिप कैंपस है फोर्सेस स्कूल का, फोर्सेस कैडेट कॉलेज का, उसका कैंपस भी सेक्टर 5 में लोकेटेड है। मैंने रिसेंट वीडियो बनाई थी सेक्टर 5 की, जिसमें स्कूल जो फोर्सेस स्कूल है 48 कनाल का, उसकी बैक साइड 40 कनाल का पार्क है, उसके बारे में एक्सप्लेन किया था। तो वो एरिया जो सारा वो सेक्टर 5 की मेन प्रोमिनेंट फीचर्स में आता है। अगर सेक्टर 5 के एक्सेस की बात करें तो सेक्टर 5 को 3 रास्ते मिलते हैं। एक रास्ता जो आपके सामने नजर आ रहा है जो ये बुर्ज अल अरब का रेप्लिका है, इसके साथ से जो रास्ता आता है। दूसरा रास्ता गेट नंबर 2 से जो बन रहा है, अभी डेवलपमेंट हो रही है जहाँ पे, वो रास्ता यहाँ पे आके कनेक्ट करता है। और तीसरा रास्ता गेट नंबर 1 से आप जब एंटर होते हैं और सीधा जाते हैं स्ट्रेट, और स्ट्रेट जाने के बाद आप लेफ्ट हो जाते हैं, तो वो रास्ता भी आपको यहीं से कनेक्ट करता है जो वीडियो के स्टार्ट में हमने देखा है। तो ओवरऑल सेक्टर 5 जो है मेरा ख्याल है कनेक्टिविटी वाइज सबसे ज़्यादा फेवरेट सेक्टर होगा किसी और सेक्टर की निस्बत। अब लोग बहुत सारे मेंबर्स बात करते हैं कि ओवरऑल general block के कितने सेक्टर्स हैं। देखा जाए तो general block के 16 सेक्टर्स मेन हैं और 2 सेक्टर एक्सटेंशन के साथ हैं, यानी 6 एक्सटेंशन और इसके अलावा 16 एक्सटेंशन।
ये जो 18 सेक्टर्स बनते हैं, इनमें जो ज़मीन पे एग्जिस्ट करते हैं, डेवलपमेंट जहाँ पे हो चुकी है, वो सेक्टर वन फुली डेवलप्ड है, फुली पोजेशनेबल है। सेक्टर टू कह लेंगे थर्टी से फोर्टी परसेंट डेवलप्ड है, रिमेनिंग सेक्टर पे काम हो रहा है। अगर हम बात करें सेक्टर फाइव की तो फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट डेवलप्ड है, बाकी जो कह लें फोर्टी परसेंट है वो एरिया भी आपके सामने है जो अभी नॉन डेवलप है, जहाँ पे सोसाइटी ने भी मशीनरी मूव करके उसकी डेवलपमेंट करी है। आपको मशीनरी लगी हुई नज़र भी आ रही होगी। चूँकि ये जो वीडियो है काफ़ी हाइट से रिकॉर्ड हुई है, अराउंड two hundred fifty to two hundred seventy feet से, तो आपको शायद उस तरह से क्लियर पिक्चर ना मिल रही हो। बट एनी केस सेक्टर फाइव के मेंबर्स के लिए खुशखबरी ये है कि आने वाले दिनों में जिन मेंबर्स के यहाँ प्लॉट हैं और वो नॉन डेवलप एरिया में आते थे, अभी सोसाइटी की तरफ से वहाँ पोजेशन ऑफर हो जाएगा और पोजेशन ऑफर होते साथ ही मेंबर्स से डेवलपमेंट चार्जेस, उसके मद में जो बाकी कैटेगरी चार्जेस होंगे, corner, park face, main road, उस तरह के चार्जेस होंगे, वो भी डिमांड किए जाएंगे। तो उस चीज़ के लिए भी तैयार रहें। सोसाइटी की तरफ से आने वाले दिनों में आपको जब पोजेशन ऑफर होगा तो ये इस बात पर इंसिस्ट भी किया जाएगा आप कंस्ट्रक्शन करें। डेफिनेटली यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करनी चाहिए क्योंकि जितनी प्राइम लोकेशन सेक्टर फाइव की बनती है, कंस्ट्रक्शन करते हैं इस पर तो आपको फ्यूचर में जाके बहुत अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलेगा। Plus living point of view से मेरा ख्याल है बहुत फेवरेट सेक्टर है क्योंकि यहाँ पर सोसाइटी ने बहुत ही सस्ते प्लॉट बेचे थे कनाल और दो कनाल के। ये जो रोड आप देख रहे हैं ये सीधा जाके मेन एंट्रेंस गेट नंबर वन से कनेक्ट करता है और main entrance gate number one से कनेक्टिविटी के साथ साथ यही रोड आगे लेफ्ट साइड पे जाता है Waterfront Block की तरफ। किसी मेंबर ने लास्ट वीडियो में कमेंट किया तो Waterfront Block जो है वो बेसिकली दरिया के उस तरफ है, जो समा रिवर है उसके उस तरफ है, डेफिनेटली उसके उस तरफ है, लेकिन अभी तक Waterfront Block तक कोई एक्सेस, फिजिकली एक्सेस पॉसिबल नहीं है। जब वहाँ पे एक्सेस पॉसिबल होगी तो डेफिनेटली मैं उस ब्लॉक के हवाले से भी डिटेल्स एक्सप्लेन कर दूंगा कि वहाँ पे डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। मैं जो ऑन ग्राउंड स्टेटस है उसके हवाले से एक्सप्लेन करता हूँ, मैं एजम्पशन बेस्ड नहीं एक्सप्लेन कर सकता कि हाँ ये अज्यूम करते हैं कि यहाँ पे ये सेक्टर्स हैं। ऐसे अज्यूम किया जाए तो ओवरसीज़ के उन्नीस सेक्टर हैं, एक सेक्टर मुकम्मल डिलीवर नहीं हुआ, तो अजम्पशन बेस पे मैंने बेचना हो तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को कह दूँ कि हाँ जी बहुत अच्छा है Blue World City, लेकिन ये रियलिटी नहीं है। Blue world city definitely deliver कर रहा है, जितना सस्ता प्लॉट बेचा था उसकी पेस उस लिहाज से थोड़ी स्लो है, लेकिन with the passage of time, जैसे यहाँ पे स्टार्ट में पाँच लाख प्लॉट था छः लाख रुपए का, अब with the passage of time society जब डेवलपमेंट कर रही है, अब चीज़ें बेहतर हो रही हैं। मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में जैसे Blue World City ने रिसेंटली कैपिटल स्मार्ट सिटी के साथ भी जेवी किया है और उस जेवी के साथ उनको इंटरचेंज की एक्सेस भी मिल जाएगी और इंटरचेंज की एक्सेस के साथ Blue World City का Awami Block, उसके साथ साथ Blue World City डाउनटाउन, उसके अलावा जनरल का सेक्टर वन से लेकर सेक्टर फाइव, इनको बड़ी अच्छी कनेक्टिविटी मिल जाएगी मोटरवे से, और उसके साथ साथ जो ओवरसीज़ ब्लॉक है उसको बड़ी अच्छी कनेक्टिविटी मिल जाएगी। अब चक्री रोड के लेफ्ट साइड पर जितना एरिया है उसको तो कनेक्टिविटी ऑलरेडी ज़मीन पे एग्जिस्ट करता है तो बड़ी अच्छी मिलेगी। जो राइट साइड पे एरिया chakri road के उसको भी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी मिलेगी क्योंकि वो बिल्कुल डायरेक्ट कनेक्टिविटी पे आता है विद द मेन इंटरचेंज। अब ये ओवरऑल Blue World City के सेक्टर फाइव में देखते हैं कि जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया डेवलपमेंट का स्टेटस। अब मैं गूगल अर्थ लोकेशन पे आपको प्लॉट वाइज एक्सप्लेन करता हूँ कि कौन सा एरिया डेवलप्ड है कौन सा नॉन डेवलप है, ताकि उसको आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि इस वक्त साइट पे अपडेटेड डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है इन General Sector 5. फिर general block का ओवरऑल मैप है Blue World City का, वो देख सकते हैं। general block के ब्लॉक आज की वीडियो में बेसिकली ये वाला जो एरिया बनता है सेक्टर फाइव का, इसकी वीडियो शामिल थी। अब मैं ओवरऑल अगर डिटेल्स एक्सप्लेन करूँ कि जो पार्ट आपने ग्रीनरी का देखा था शुरू में, वो ये फ्यूचर जो प्रीमियम ब्लॉक है फ्यूचर एक्सपेंशंस का, इसका एरिया था। अब स्टार्ट की थी वीडियो, स्टार्टिंग पॉइंट था वो ये वाला पॉइंट था, इस पॉइंट से स्टार्ट हुई थी वीडियो। अब इस पॉइंट के साथ ही अगर मैं गूगल अर्थ पर थोड़ा सा लाइट कर दूँ इसको, ये एरिया जो बनता है जहाँ पे आपने कमर्शियल कंस्ट्रक्शन देखी थी, जहाँ पे कॉर्पोरेट ऑफिस बन रहा है, इसके साथ ही बिल्कुल सेक्टर 5 का एंडिंग पॉइंट है और आगे सेक्टर 6 का स्टार्टिंग पॉइंट है। ये जो सेक्टर 6 का ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये इस तरफ रोड के लेफ्ट साइड पे सेक्टर 6 है School Avenue के, और राइट साइड पे 6 एक्सटेंशन है। और इस रोड से अगर आप लीड करते हैं टुवर्ड्स मेन एंट्रेंस गेट, तो यही रोड आगे जाके आपका मेन गेट को कनेक्ट करता है, वो मैं आगे जाके एक्सप्लेन कर देता हूँ। मेन जो ब्लॉक बनता है सेक्टर 5 का, इसमें अगर प्लॉट की कटिंग की बात की जाए तो मेन इस ब्लॉक में 75 इंटू वन ट्वेंटी, एक हज़ार गज़ और इसके साथ साथ 2 कनाल के प्लॉट्स हैं। शुरू में जो मेन बुलेवर्ड प्लॉट हैं ये 4-4 कनाल के कमर्शियल्स हैं या अपार्टमेंट के प्लॉट्स होंगे। अब ये सोसाइटी ने लॉन्च नहीं किए, जब लॉन्च होंगे तो डेफिनेटली तब भी क्लियर होगा कि किस कटिंग के प्लॉट्स आते हैं। उसके साथ सेक्टर 5 में पचास बाई नब्बे एक कनाल के प्लॉट्स हैं। उसकी बैक साइड पर यहाँ पर अंदर साइड पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको पार्क मिलता है एक थर्टीन पॉइंट सेवन कनाल का, फिर एक प्ले ग्राउंड मिलता है ट्वेंटी नाइन पॉइंट फोर नाइन कनाल का, जो बहुत अच्छी एक सोसाइटी की तरफ से मैप पे एडिशन है, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी कि आप एक बड़ा सेक्टर बनाएं तो डेफिनेटली उसमें अब देखा जाए इस ब्लॉक में ओवरऑल इन जनरल एक पार्क तकरीबन पौने दो कनाल का है, एक पार्क तकरीबन, अ, फाइव पॉइंट जीरो एट कनाल का है, 5 कनाल कर लें, एक पार्क 13 कनाल का है और एक प्ले ग्राउंड है तकरीबन ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव कनाल का, साढ़े उनतीस कनाल का, और कमर्शियल है twenty five point six eight कनाल का, और मॉस्क है यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट वन नाइन कनाल की। अब एक्चुअल डेवलपमेंट की बात करें ज़मीन पे तो स्टार्ट करते हैं बिल्कुल स्टार्टिंग लाइन से। जो फोर्सेस कैडेट कॉलेज है, जो मैंने पहले एक्सप्लेन किया था 48 कनाल का, ये जो कॉलेज है कंप्लीट है, उसके पीछे 40 कनाल का पार्क है, ये भी कंप्लीट है, मतलब एरिया सेक्लेयर्ड है, ज़मीन पे भी इसकी पार्क तैयार नहीं हुआ। वैसे जो, अ, रोड्स वगैरह हैं वो मुकम्मल है यहाँ पे। ये जो फोर्सेस कैडेट कॉलेज है इसमें एक जो फ्लैगशिप कैंपस है बन गया है और बाकी इसमें कैंपसेस का एडिशन होना है। जब एडिशन होगा तो डेफिनेटली मैं उस हवाले से भी अपडेट कर दूंगा। और जो ग्राउंड है इस भी तकरीबन अब जो कह लें कि अलाइनमेंट है इसकी वो क्लियर है, ज़मीन में पता चलता है कि ये वाला ग्राउंड का एरिया है, लेकिन अभी इस पर प्रॉपर प्लांटेशन वगैरह काम जो है वो हो रहा है। जब ये कंप्लीट होगा मैं इस हवाले से अपडेट कर दूंगा। अब स्टार्ट करते हैं आगे वाली स्ट्रीट्स पे, तो आपको seventy five and twenty twenty वाली सिक्सटीन सिक्सटीन की स्ट्रीट 16 की बात करें तो ये वाली स्ट्रीट मुकम्मल डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है। और इसके साथ अगर पीछे वाली साइड पर जाएँ तो मेरा ख्याल है कि ये शुरू का एरिया जो बनता है सेक्टर 5 का, इसमें माँ सिवाय इस साइड पे आ जाएँ आप, ये बॉटम वाली साइड का जो एरिया बनता है कुछ जहाँ पे प्लॉट्स के नंबर्स बनते हैं आपके सिक्स, दो कनाल के जो प्लॉट्स हैं 610 से लेके 630 तक ये वाला एरिया, और 631 से लेके 652 तक एरिया, ये एरिया थोड़ा सा पार्शली आप कह लें कि ब्राउन नहीं हुआ, डेवलप नहीं हुआ, यानी कि प्रॉपर यहाँ पे स्ट्रीट से कारपेटिंग वगैरह नहीं हुई। और बीच में ये वाला जो कनाल के प्लॉट्स हैं कुछ इस स्ट्रीट पे ये वाले प्लॉट्स मिसिंग है। अगर मैं स्पेसिफिक कर पाऊँ तो प्लॉट नंबर 535 से 545 4, अगर प्लॉट नंबर 545 से देखें तो प्लॉट नंबर 554 तक ये एरिया जो है डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है, और सॉरी नॉन डेवलप्ड है। और फिर ये वाला कुछ एरिया बनता है, ये स्ट्रीट 36 बनती है, ये भी नॉन डेवलप्ड है। स्ट्रीट आपकी 42 नॉन डेवलप्ड है एंड स्ट्रीट 43 नॉन डेवलप्ड है, स्ट्रीट 41 नॉन डेवलप्ड है, बाकी एरिया नीचे डेवलप्ड ही है। ये नीचे वाला एरिया तकरीबन इसमें 3-4 स्ट्रीट्स बनती हैं जो अगर सोसाइटी चाहे तो मेरे ख्याल में 3 दिन में कर सकती काम, लेकिन अभी ये काम जो है अभी तक साइट पे मुकम्मल नहीं हुआ। मशीनरी जो है इस रोड पे है जो रोड जाके कनेक्ट करेगा। अब यही रोड आगे जाके कनेक्ट करता है मेन एंट्रेंस गेट को।
इस रोड की आपने फुटेज देखी थी एंडिंग पॉइंट पे, ये जो आपने कलवर्ट देखी है ये इस वक्त इस कलवर्ट पे काम हो रहा है। फिर आगे ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है कि सीधा इस राउंड अबाउट को, यहाँ से आगे रास्ता मेरे में एक Waterfront Block की तरफ निकल जाएगा। और ये लेबर कैंप या लेबर हॉस्टल जो है ये आपने साइड पे देखा है कि ये बिल्कुल एडजस्टेंट है सेक्टर 5 के साथ। आगे जाके ये रोड कनेक्ट करता है मेन एंट्रेंस गेट के साथ। अब एंट्रेंस गेट में ये वाला जो पार्ट है ये मिसिंग है और बाकी जो पार्ट है मुकम्मल कंप्लीट है। मेरा ख्याल है कि इसी एंट्रेंस रोड से अगर आप एंटर होते हैं, आप जो आमतौर पर वीडियोज़ में डिफरेंट सेल्स पार्टनर की देखता हूँ उसमें कहते हैं जी ये रोड वाटर फ्रंट की तरफ जा रहा है। इस रोड ने आगे जो वाटर फ्रंट की तरफ एक्सटेंशन लेनी है वो डेफिनेटली इस पॉइंट से लेनी है। इस पॉइंट से आगे सोसाइटी वाटर फ्रंट की तरफ रोड लेके जाएगी और वाटर फ्रंट की प्रीमिसेस हैं वो ये वाली प्रीमिसेस बनती हैं समा रिवर के लेफ्ट साइड पे, राइट साइड पे सारा general block है। अभी इस एरिया में कोई डेवलपमेंट का काम नहीं हुआ, जब इस एरिया में एडिशन होगी डेवलपमेंट की तो इंशाल्लाह मैं उस हवाले से भी डिटेल से अपडेट कर दूंगा। Again back to real time footage, इस वक्त दोबारा अपनी स्क्रीन पे वही General Sector 5 की फुटेज देख सकते हैं। ये आपको जो वाटर टैंक नज़र आ रहा है ये बेसिकली 29.5 कनाल का जो पार्क है उसके बिल्कुल सेंटर में बनता है। इसके सामने बिल्कुल एडजेसेंट 28, 24.5 कनाल का कमर्शियल है, फिर मॉस्क है यहाँ पे और इसके साथ साथ यहाँ पे एक और पार्क है। तो यहाँ पे ओवरऑल सोसाइटी ने इस चीज़ को बड़ा अच्छे तरीके से, मेरा ख्याल है कि जितना सेक्टर 5 में कनाल और दो कनाल के मेंबर्स के लिए अच्छी चीज़ें वो डिज़र्व करते थे, सोसाइटी ने उन तमाम चीज़ों को उन मेंबर्स के लिए एंटरटेन किया है। जनरल के सेक्टर 5 में कंस्ट्रक्शन की बात करें तो आई थिंक 6 घरों पे काम हो रहा है टोटल। कनाल दो कनाल के मैं एग्जैक्टली साइजेस की बात करूं तो मेरे ख्याल में तमाम 1 कनाल के प्लॉट्स हैं जिन पे काम हो रहा है। और आने वाले दिनों में जब यहाँ पे मजीद एडिशन होगी तो मेरा ख्याल है कि आपको यहाँ पे बहुत अच्छी एडिशन मिलेगी। 3 रस्तों से एक सेक्टर कनेक्ट होता है, यानी 3 गेट्स के साथ, एक गेट नंबर 1, एक गेट नंबर 2 और गेट नंबर 1 से भी आगे इसको 2 रास्ते मिलते हैं। इसके साथ साथ जो बिल्कुल एंटरटेनमेंट के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा वो होगा यहाँ पे वाटर थीम पार्क जो बिल्कुल एडजस्टेंट है इससे। इसके अलावा बुर्ज अल अरब का जो रेप्लिका है वो बिल्कुल एडजस्टेंट है और जो हॉर्स मैस्कट्स है वो भी वॉकिंग डिस्टेंस पे बनते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इन मेंबर्स के लिए ब्लू वर्ल्ड, इन मेंबर्स को जो प्राइस पे प्लॉट मिले हैं Blue World City ने डेवलपमेंट के साथ उसको जस्टिफाई किया है। बाकी जो सेक्टर्स हैं स्पेसिफिकली जो डिफरेंट रेजिडेंशियल सेक्टर्स हैं उनकी डेवलपमेंट भी पेंडिंग है। जब वहाँ पे मजीद काम होगा तो इंशाल्लाह मैं उस हवाले से भी मजीद अपडेट कर दूंगा। जैसे ही बिल्कुल सेक्टर 5 के ऑपोजिट साइड पे आपको सेक्टर 2 नज़र आ रहा है, सेक्टर 2 जो है आपको क्लियरली नज़र आ रहा है कि पार्शियल पार्ट जो है ब्राउन हुआ है, सिर्फ डेवलपमेंट वहाँ पर अभी तक पेंडिंग है। So viewers this was it from today. अगर आपको Blue World City या कैपिटल स्मार्ट की बुकिंग के कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें www.Makaan Solutions.com। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।